नमस्कार दोस्तों मेरे नाम पायल है और मैं PSSM Blessings टीम दिल्ली की और से आप सभी के साथ जादू बुक को आडियो शेयर कर रही हूं जो कि रॉंडा जी द्वारा लिखी गई है तो आईए चलते हैं अपने आठवे दिन की और जिसमें हम बात करेंगे एक जादूई समझी की कहते हैं अपना खाना खाने से पहले शुक्रिया अदा करना हम बहुत हजारों सालों से करते आए हैं आज भी हम मेंसे कुछ लोग ऐसे हैं जो खाना खाने से पहले धन्यवाद करते हैं लेकिन इस भाग दोड की जिंदगी में 21 सदी में शुकराना अदा करने का भाव जैसे कहीं पीछे चूट गया है कुछ भी खाने या पीने से पहले उसे धन्यवाद देना या एक बहुत ही सरल सा काम है अगर हम इसे अपने जीवन में अपनाएं तो जादू हमारे जीवन में बहुत बढ़ जाएगा आप उस समय को याद कीजिए जिब आपको बहुत जोर से भूग लगी थी और आपके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था उस समय में आप शारीरिक रूप से कितना कमजोर महसूस कर रहे थे अपने आपको आप उस वक्त ठीक से सोच भी नहीं पा रहे थे यह सब कुछ हुआ आपके साथ क्योंकि आपने कुछ घंटों के लिए खाना नहीं खाया था आपको भोजन चाहिए जिन्दा रहने के लिए सोचने के लिए और अच्छा महसूस करने के लिए अपने खाने के लिए और कृतग्यता महसूस करने के लिए सोच के देखें कि इसमें कितने लोग शामिल हैं जो आप तक इस खाने को पहुचाते हैं ताकि आप ताजे फल और सब्जी खा सकें किसान इन्हें उगाता है, निरंतर पानी देता है, महीनों इसकी रक्षा करता है और फिर कहीं जाकर फसल तयार होती है यह फसल फिर आपकी सब्जी मंडी तक पहुचती हैं और वहां से यह आपके घर तक आती हैं, जिसे आप पका कर खाते हैं तो धन्यवाद दीजिए इन सभी लोगों का, जिन्होंने इस खाने को हम तक पहुचाया है भोजन प्रकृती का वर्दान है अगर मा प्रकृती हमें अच्छी मिट्टी ना दे, जिसमें पोशक तत्व ना हो, तो हमें खाना भी नहीं मिलेगा बिना पानी के ना तो भोजन होगा और ना ही वनस्पती होगी ना जानवर होंगे और हम इनसान भी नहीं होंगे हम पानी इस्तिमाल करते हैं अपना खाना बनाने के लिए, पीने के लिए, फल सबजी उगाने के लिए, अपने बाग बगीचों में पोधों को जिन्दा रखने के लिए हस्पतालों में, दुकानों में हर जगा पानी का इस्तिमाल होता है और अगर हम अपने इस शरीर को ही देखें तो यह भी अधिक्तम पानी का ही बना हुआ है यह पानी सच में हमारे लिए एक वर्दान है अगर यह पानी ना होता तो हम ना होते हमारा परिवार, हमारे मितर जन कोई भी नहीं होता लेकिन हम इस खुबसूरत ग्रह पर रहते हैं क्योंकि यहाँ भोजन और पानी है तो जब भी कुछ खाने या पीने बैठें तो शुक्रिय आदाज जरूर करें आकर्शन का नियम कहता है जब बहुत सारे लोग खाना और पानी के लिए धन्यवाद देंगे तब वह हमें बहुत अधिक मात्रा में मिलेगा, कोई भी भूखा नहीं रहेगा सबकी जरूरते पूरी होंगी, इसे ब्रह्मांड की उर्जा बढ़ेगी और कभी भोजन और पानी की कमी होगी ही नहीं पहले के समय में लोग अपने खाने और पानी को ब्लेस किया करते थे क्योंकि ये खाना हमारे अंदर जाता है और शरीर को स्वास्त्य प्रदान करता है तो जब तक धन्यवाद दे कर खाएंगे तो वह है रोम रोम और कण कण को स्वस्तता प्रदान करेगा तो इसी लिए दिल से कृतग्यता का भाव लाईए और महसूस करके खाईए आज से इस अभ्यास को शुरू करें आप जो भी खाना खाएं उसका स्वाद ले करके खाएं आम तोर पर हमारी आदत होती है खाना जल्दी जल्दी खाने की तो रौंडा जी आपके लिए कहती है जरा ठहरिए अपना खाना ध्यान पूर्वक स्वाद महसूस करते हुए खाईए ताकि वहे आपके शरीर को लगे अपनी इंद्रियों को उनका काम करने दीजिए महसूस करके खाएं ताकि आपको पता चले आखिर स्वाद है कैसा यह भी याद रखिये कृतग्यता लाएं कुछ भी खाने और पीने से पहले चाहे वह एक फल ही क्यों नहों जो हमें प्रकृती मां से मिला है हमेशा धन्यवाद दें और फिर खाएं यदि आप बिना शुक्राना के भाग के खाना शुरू हो गए और आपको बीच में याद आया उसी शन धन्यवाद दें इस तरह से हम जागरुख होकर अपना जीवन व्यतीत करेंगे और बेहोशी में नहीं रहेंगे जब आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे और भोजन और पानी के लिए धन्यवाद देंगे तब आप देखेंगे कि किस तरह जादू आपके जीवन में बिखर जाएगा तो जादूई अभ्यास आठ कुछ भी खाने या पीने से पहले एक शण रुके अपने दिल से ये शाजादूई शब्द कहें थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू चाहे आज आप अस्वस्थ भी हो पर आप जैसे भी हैं आप इस जादूई अभ्यास को अपनाईए और जैसे ही आप इसे अपनाएंगे आप पाएंगे कि आप धीरे धीरे पूरी तरह स्वस्थ हो जाएंगे जादू काम करेगा सिर्फ निरंतर अभ्यास की जरूरत है धन्यवाद